आप देवाशी सवर्मा एंड मेरे पास है आज रोयल एंफिल्ड 350 क्लासी तो लेट स्टार्ट इस रिविव यह उसकी रोयल एंफिल्ड की की आप देख सकते हैं की हम इसके हंडल से स्टार्ट करते हैं यह उसका सेल्फ बटन इंजन अन अफ बटन अपर डीपर पास बटन इंडिकेटर्स और यह है हॉर्म यहां पर आपको अगर बीएस 3 का मॉडल होगा तो यहां पर आपको जो लाइट है उसको स्टार्ट करने के लिए ओप्शन देगा यह बीएस 4 है तो आपको नहीं देगा इंजन और जब आप इसे ऐसे अन करेंगे तो आटोमेटि एसे है थ्रीविप्टी एक्ट्व शीचिय है इसका 3-46 सीची इसका सेलने सरण आप देख सकते हैं काफी बड़ा है तभी इससे जो और अब आज है वो आती है यह उसका टेल लाइट्स टेल लाइट भी छोटे आप देख सकते हैं गोल राउन एंडिकेटर एंडिकेटर सिरिस दलाइट इस चलिए अब यहां पर आपको मिलेगा 350 क्लासिक आप देख सकते हैं यह है इंजन फिल्टर जो इंजन फिल्टरेट करेगा आपका इंजन जल्दी स्टो करेगा और इसमें आपको दो-दो चॉइस मिलता है अब अगर सेल श्टाइट लेना चाहे तो वह भी है या फिर यह आप यह उसकर सकते हैं अगर आप आगे आए तो आगे हैं एक बड़ा सब्सक्राइब लाइट करते हैं अच्छा होगा सी लाइट ओन हो जाते हैं यह दोनों छोटे लाइट भी उसके साथ दिन भर जलेंगा अगर आपका ब्यास हो रहें इसकी इंडिकेटर इसका है अब अपर ढ़्यपर ठीक है पास लाइट हां पास भी ठीक है इसका होड़ है दो दो दीए है आपको चलिए अभीदा राप्स आपके हैं इस साइड के आपको में आपको मिलेगा यह सब एक्वेपमेन फर्स्टर कीट एंड टूल कीट चलिए आगे बढ़ते हैं यहां पे है बैडरी जिसे खोल के मैं आपको भी इखा रहा हूँ यह है बैडरी अमिरॉन का जिसमें रॉयल एंफिल्ड का भी टैग लगा हुआ है चलिए इसे क्लोस करते हैं यह हो गया क्लोस और यह तो हो गई इसकी खासेत अब आपको इसकी भुराइन बताते हैं पहला आप इसका है फ्यूल टैंक फ्यूल टैंक में पुराइनी है 13 13 लीटर का डीजल है लेकिन इसमें जो इंडिकेटर है पेट्रोल का वो नहीं दिया है जो सबसे बिकार बात है होने वाला है तो आपको पता नहीं चलेगा कहीं भी इसमें इंडिकेटर भी नहीं दिया है पेट्रोल का ना कुछ तो आपको इस पात का प्रॉब्लम हो सकते हैं एक है सेकेंड बीएस फोर बीएस फोर तो अब सारी गाडियों में आते हैं क्या बूल सकता है यह दोनों यहां पर और अगर आप इसे में स्टेंड में डालना चाहें तो यहां पर होड़र भी दिया है अब इसकी थोड़ी राइड लेकर देखते हैं यह मैं इसका है चलिए तो इसे हम आउन करते हैं कुश्पन परोड़ी प्रड़ी उते हैं पापर आएंगे ना तो बात करा देना जैसा कि आपने देखा मैंने इसकी टेस्ट ले चुकी है यह चलाने में काफी स्मूध है और अगर आप इसमें लांग डिस्टेंस टेवल भी करते हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और आपको अगर यह वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक, कमेंट, सस्क्राइ इसनी पॉस्टेशेर कर सकते हैं